हेलो दोस्तों, welcome to Examento. दोस्तों आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ Assistant Engineer Technical के बारे में, उनको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे after getting selected for the post of Assistant Engineer। तो Assistant Engineer के पोस्ट पे जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको EESL की तरफ से क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है, तो उसके बारे में आज का पूरा डिस्कशन है। इससे पहले मैं इंजीनियर टेक के बारे में डाला था तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आया था कि Assistant Engineer Tech के बारे में भी बताइए, तो इसलिए आज का जो वीडियो है मोस्टली Assistant Engineer के लिए है और क्या-क्या उनको मतलब बेनिफिट्स मिलने वाली हैं कंपनी की तरफ से आफ्टर गॉट सेलेक्टेड, और अप्रॉक्स कितना उनका इन हैंड सैलरी बनेगा उसके बारे में भी आपको आज पता चल जाएगा। तो चलते हैं, देखते हैं क्या-क्या है इसमें। दोस्तों यहाँ पे देखिए बेनिफिट्स क्या-क्या हैं, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बेनिफिट्स या entitlement at the E naught grade Assistant Engineer, क्योंकि Assistant Engineer जो है ये भी एग्जीक्यूटिव ग्रेड का ही है और ई नोट, ई नोट ग्रेड के अंदर आता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टाइप ऑफ बेनिफिट्स क्या-क्या है, कितना अमाउंट है। तो यहाँ पे देखिए पे स्केल, मैं अगर पे स्केल की बात करूँ तो यहाँ पे दोस्तों देखिए पहला जो है पे स्केल, तो पे स्केल में देख सकते हैं टोटल तीस हज़ार से लेके एक लाख बीस हज़ार तक का है, ठीक है, रेंज है पे स्केल का। ऑलरेडी एडवर्टाइजमेंट में ये स्केल दिया था तो आपको पता होगा कि बेसिक जो है कितना है, तीस हज़ार है। तो पे स्केल क्या है, तीस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार तक, बेसिक पे हो गया तीस हज़ार। मोबाइल हैंडसेट के लिए प्रत्येक दो साल में आपको, प्रत्येक दो साल में दस हज़ार रुपया कंपनी देती है मोबाइल फ़ोन परचेस करने के लिए, ठीक है। तो इसमें देखिए दस हज़ार रुपया आपको मिलेगी एक्सक्लूसिव टैक्सेस, टैक्स को छोड़ के, ठीक है। अगर उससे जैसे दस हज़ार का मोबाइल ले रहे हैं उसमें जो जीएसटी होगा, जो भी टैक्स होगा वो भी कंपनी पे करेगी। डाटा कार्ड के लिए कंपनी आपको, अ, दो हज़ार रुपया दे रही है हर दो साल में, ठीक है, हर दो साल में आपको दो हज़ार रुपया कंपनी दे रही है डाटा कार्ड के लिए। लैपटॉप भी कंपनी प्रोवाइड करेगी, ठीक है। तो लैपटॉप का जो है यहाँ पे अलग-अलग पोस्ट का, जैसे इनोट एग्जीक्यूटिव का, अ, अब और इंजीनियर पोस्ट का, तो इंजीनियर पोस्ट का सिक्सटी थ्री थाउजेंड था, तो ये इसका भी लगभग सिक्सटी थाउजेंड, मतलब सिक्सटी थाउजेंड तक का आप लैपटॉप खरीद सकते हो, ठीक है। उसका रिम्बर्समेंट आपको कंपनी की तरफ से मिल जाएगा। आप ख़रीदने के बाद जब आप उसका, अ, जो भी होगा चार्ज, ठीक है, उसका रिम्बर्समेंट के लिए आपको, अ, EESL में जमा करना पड़ेगा, तो उससे आपका जितना भी डिडक्शन होगा वो सारा का सारा अमाउंट आपके अकाउंट में आ जाएगा, ठीक है, रिम्बर्स हो जाएगा। अब मैं लीव की बात करूँ तो टोटल देखिए यहाँ पे सिक्सटी फोर लीव है। सिक्सटी फोर लीव में ई एल है, अर्न लीव हो गया थर्टी, एच पी एल हो गया, हाफ पे लीव हो गया twenty, R H restricted holiday two, उसके बाद सी एल हो गया, तो ये तो पता ही है कैजुअल लीव हो गया ट्वेल्व। तो टोटल कितना लीव हो गया, टोटल लीव हो गया आपका, सॉरी टोटल लीव हो गया आपका सिक्सटी फोर, ठीक है। तो उसमें लीव इनकैशमेंट जो होता है, देखिए ये जो पार्ट है लीव इनकैशमेंट का, leave in seven number, leave leave encashment, ये सिर्फ अर्न लीव पे मिलता है, ठीक है। तो मैक्सिमम आपको ट्वेल्व लीव का ही मिलेगा, ठीक है। जैसे ट्वेल्व लीव का मिलेगा तो कैसे मिलता है, जैसे आपका बेसिक तीस हज़ार है, तीस हज़ार है तो वन डे का बेसिक का अगर करते हैं, इसमें तीस से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार हो जाएगा एक दिन का। तो बारह दिन का आपको मिलेगा बारह हज़ार रुपया मिलेगा, सिर्फ बेसिक का मिलता है, ठीक है। लीव इनकैशमेंट अगर आपका मतलब ई एल बचा रह गया, आप मान के चलिए ई एल आपका बारह बचा रह गया एक साल में, ठीक है, लास्ट में, तो आप इसका रिम्बर्समेंट करवा सकते हो, आपको बारह हज़ार रुपया आपके अकाउंट पे आ जाएगा, ठीक है। अब मैं बात करूँ सीरियल नंबर आठ में देखिए क्या है, ओला का, ओला या पेट्रोल रिम्बर्समेंट। तो ओला के लिए आपको जो आप घर से ऑफिस आते हो तो उसके लिए कंपनी आपको अड़तीस सौ पचास रुपये पर मंथ देती है। नहीं तो अगर, अगर आपके पास फोर व्हीलर है या टू व्हीलर है तो उसका भी, उसके लिए आपको अगर फोर व्हीलर है तो उसका फिफ्टी फाइव लीटर पेट्रोल मिलेगा, टू व्हीलर है तो ट्वेंटी फाइव लीटर, अगर नहीं है तो आपको अड़तीस सौ पचास रुपये पर मंथ मिलेगी कंपनी की तरफ से। उसके बाद मैं बात करूँ multipurpose advance. Multipurpose advance loan जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें आपको फोर मंथ का pre revise basic plus DA मिल जाता है। जैसे बेसिक आपका तीस हज़ार है, तीस इंटू फोर कीजिएगा तो वन लाख बीस हज़ार हो जाएगा, एक लाख बीस हज़ार रुपया अब प्लस डी ए मान के चलिए अगर बीस परसेंट या बाईस परसेंट चल रहा है, बाईस तीन छियासठ गुना चार कर दीजिए, लगभग पच्चीस पच्चीस हज़ार, तो लगभग आपको डेढ़ लाख रुपया आराम से मिल सकता है। और ये जो होता है मल्टीपर्पज़ एडवांस लोन, ये जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे मिलता है, इंटरेस्ट फ्री लोन, ठीक है। तो ये क्या है, मल्टीपर्पज़ एडवांस आपको इंटरेस्ट फ्री है, इस पर जीरो परसेंट का इंटरेस्ट लगता है। सेम टेन में जाइए, फर्नीचर लोन का भी वही है, one month pre revise basic, ठीक है, तीस हज़ार बेसिक है, तीस हज़ार रुपये आप ले सकते हो, ये भी जीरो परसेंट इंटरेस्ट है इसका। अब नेक्स्ट में चलता हूँ एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर, टोटल पचास लाख रुपये तक का है ये कवर, ठीक है। उसके बाद फिर हेल्थ, ग्रुप हेल्थ इंश्योरेंस हो गया, इसके लिए आपको कंपनी की तरफ से आर एस दस lakh plus additional umbrella cover of पच्चीस लाख, ठीक है। और उसके बाद ओ पी डी के लिए देखिए, ओ पी डी भी इम्पोर्टेंट है। ओ पी डी जो है छत्तीस हज़ार पाँच सौ पर एनम। जैसे आप कभी बीमार पड़ जाते हो, ठीक है, तो आप जाते हो मेडिकल शॉप में दवाई लाते हो, तो उसका आपको मतलब जितना भी, जितने का भी आपका दवाई का कॉस्ट पड़ता है, ठीक है, तो उसका आप रिम्बर्स करवा सकते हो डायरेक्ट, ठीक है, उसका बिल जमा करके उसका रिम्बर्समेंट करवा सकते हो। तो साल में लिमिट है और छत्तीस हज़ार पाँच सौ तक आप करवा सकते हो। तो वो डिपेंड करता है कि आपका पर मंथ उसको डिवाइड कर लीजिए, या एक ही बार में छत्तीस हज़ार पाँच सौ का अगर हम दवाई ले लिए तो एक ही बार मिलेगा, ठीक है। साल में अगर चार चार हज़ार कर कर ले रहे हैं तो इस मतलब आप जिस तरह करते हो, लेकिन मैक्सिमम अमाउंट यही है छत्तीस हज़ार पाँच सौ। ग्रेचुटी हो गया आपका बीस लाख रुपये अपर सीलिंग, ये हर पाँच साल में मिलती है, लेकिन ये जो है आपको रिटायरमेंट के समय मिलेगी ग्रेचुटी, ठीक है, रिटायरमेंट के समय मिलेगी।
ट्वेंटी लाख का अपर सीलिंग है, वो आपके बेसिक पे डिपेंड करता है, आपके, आपका पे स्केल पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो रिटायरमेंट के समय मिलती है, हर पाँच साल में मिलता है, ठीक है, लेकिन वो ऐड होगा कब, रिटायरमेंट में। उसके बाद टी ए डी ए जो है, अगर आप कंपनी के काम से कहीं बाहर जाते हो तो उसके लिए है T A D A. Joining के टाइम में आपको पता चल जाएगा टी ए डी ए क्या इसका, क्योंकि अगर इसका आप चाहते हैं तो हमको कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, तो इसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। P R P, P R P हर साल मिलती है, ठीक है। ये बेस्ड ऑन सेटिस्फैक्ट्री कंपनी, मतलब आपके परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है, ठीक है, आप कंपनी में कितने अच्छे काम कर रहे हो। तो इससे जो होता है कि जैसे आपका जो भी रिपोर्टिंग मैनेजर होगा तो आपको रेटिंग देगा, उस रेटिंग पे ही उसके अनुसार आपको पी आर पी मिलेगा। अगर रेटिंग कम मिलेगा तो अमाउंट थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है, कम मिल सकता है, या अगर रेटिंग अच्छी रही तो ज़्यादा मिल सकता है। तो ये सब बेनिफिट हैं जो मोस्टली मिलता है किसको, Assistant Engineer के, ठीक है। अब दोस्तों मैं अगर बात करूं अप्रॉक्स इन हैंड सैलरी की, ठीक है, क्योंकि ये सब जानना चाहते हैं कि कितना सैलरी इन हैंड बनेगा, ठीक है, इंजीनियर, Assistant Engineer का, इनोट ग्रेड का। तो इसका देखिए, Assistant Engineer का क्या है, बेसिक आपको पता है, बेसिक कितना है, तीस हज़ार है, ठीक है, तीस हज़ार बेसिक हो गया। आपको सी ए मिलता है, कैफेटेरिया अलाउंस, इसमें पैंतीस परसेंट मिलता है। कैफेटेरिया अलाउंस बेसिक का पैंतीस परसेंट मिलेगा तो कितना हो जाएगा, दस हज़ार पाँच सौ, ठीक है, पैंतीस परसेंट। उसके बाद डी ए मिलता है, डी ए अभी बढ़ के लगभग बाईस परसेंट हो गया है, ये भी बेसिक का मिलता है। बाईस का बाईस परसेंट डी ए मिलेगा तो कितना होगा, बाईस दिया छियासठ सौ, ये डी ए हो गया। उसके बाद आपको एच आर ए मिलेगा। एच आर ए अगर मान के चलिए आपका प्लेस ऑफ पोस्टिंग दिल्ली है, ठीक है, दिल्ली में एच आर ए चौबीस परसेंट है, तो चौबीस इंटू तीन कीजिएगा तो कितना होगा, सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद ओला के लिए, ओला के लिए क्योंकि हर मंथ आपको ऐड होकर आएगा सैलरी में, कितना हो जाएगा ओला के लिए, कितना बताए थे, अड़तीस हज़ार पाँच सौ, सॉरी अड़तीस हज़ार क्या है, अड़तीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो टोटल जो है, टोटल आपका कितना बन जाएगा, टोटल, टोटल बन जाएगा लगभग अंठावन हज़ार एक सौ पचास, ठीक है, अंठावन हज़ार एक सौ पचास बनेगा टोटल, ग्रॉस टोटल बनेगा। उसमें डिडक्शन कितना होगा, उतने डिडक्शन कितना होगा, पीएफ होगा कितना, बारह परसेंट, तो बेसिक का बारह परसेंट छत्तीस सौ प्लस बारह सौ ग्रुप हेल्थ इंश्योरेंस का कुछ कटता है मेडिकल का, ठीक है, तो कितना हो गया, अड़तालीस सौ डिडक्शन होगा। तो इन हैंड सैलरी जो आएगा लगभग, in hand, in hand salary जो आएगा वो लगभग आएगा कितना, तिरपन हज़ार रुपये आपको आएगा इन हैंड सैलरी, ठीक है। तो इतना अच्छा सैलरी है, ठीक है, तीस हज़ार के बेसिक पे, क्योंकि इसलिए क्योंकि कैफेटेरिया अलाउंस पीएसयू में दस पैंतीस परसेंट मिल जाता है, जिसके कारण से आपका अमाउंट बढ़ के इतना हो जाता है तीस परसेंट बेसिक पे, ठीक है। तो Thanks for watching. अगर आपका, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। इस, इसके बाद जो है अगला जो मेरा वीडियो आएगा वो आएगा Assistant Engineer का जो ओरिजिनल पे स्लिप है उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। Thanks for watching.